हेलो फ्रेंड्स, आज हम दो आलू से बहुत ही टेस्टी और नया नाश्ता बनाएँगे जो कि बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है और इसको आप बहुत ही कम सामान से बनाकर तैयार कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर पहले हम इन आलूओं को जो है छील लेते हैं। तो यहाँ पर दोनों आलूओं को हम छील कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने दोनों आलूओं को छीलकर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन आलूओं को जो है इस तरह के कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों आलूओं को हमें इस तरह से कद्दूकस कर लेना है और इसके जो है लच्छों को इस तरह से निकाल कर तैयार कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर दोनों आलू को जो है हम पहले कद्दूकस कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों आलूओं को जो है कद्दूकस कर लिया है और ये देखिए इस तरह के जो लच्छे निकल कर आएँगे। आलूओं के लच्छे जो है काले ना पड़ें, इसमें साथ में ही पानी डाल देना है जिससे कि लच्छे काले नहीं पड़ेंगे और इस तरह से हमें इनको धो लेना है। एक दो बार पानी से धोकर इस तरह से हम निकाल कर एक अलग बर्तन में रख लेंगे और ये देखिए कितने बढ़िया यहाँ पर लच्छे निकल कर आए हैं। उसके बाद यहाँ पर पैन लेंगे, पैन को गैस पर चढ़ा देंगे और इसको गर्म कर लेंगे। गर्म होने के बाद में एक चम्मच ऑयल हम इसमें डाल देंगे। ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब आधा चम्मच हम इसमें जो है जीरा डाल देंगे और जीरा डालने के बाद हमें इसमें जो है आलूओं के लच्छों को डाल देना है। आलू को अच्छे को डालने के बाद अच्छी तरह से इस तरह से हमें मिक्स करते हुए इनको पकाकर तैयार कर लेना है। तो उलटते पलटते हुए हम इस तरह से जो है आलू के लच्छों को पका लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आधा चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें जो है इसमें नमक डाल देना है। वैसे मैंने आधा चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल सकते हो। और इसको हमें जो है अच्छी तरह से जो है मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद में यहाँ पर ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और धनिया को भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम इन लच्छों को जो है पका लेंगे। तो थोड़ी देर पकाने के बाद में यहाँ पर हम आधा कटोरी जो है चावल का आटा इसमें डाल देंगे और चावल का आटा डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको जो है तैयार कर लेंगे और मिक्स करते हुए हमें इसका जो है डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाल दिया है जिससे कि हमारा डो जो है अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है और इस तरह का जो है हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से उलटते पलटते हुए हम इस डो को बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर डो बनकर रेडी है।
अब जो है हम इस तरह की थाली में इसको निकाल लेंगे। और अगर आपके पास ट्रे हो तो आप ट्रे में भी निकाल सकते हो। यहाँ पर मैंने थाली में निकाला है क्योंकि थाली सबके पास होती है और सब इसको आसानी से बना सकें। तो इस तरह से हम इसको फैलाते हुए एकदम चौकोटी शेप इसको दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको चौकोटी शेप दे देनी है और अच्छी तरह से ये सेट हो जाए इसके लिए मैंने कटोरी में थोड़ा सा ऑयल लगाया है और इस तरह से हम इसको दबाकर इस तरह से अच्छी से इसको फैलाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम चौकोटी शेप इसको दे देंगे। और ये देखिए साइडों से अच्छी तरह से सेट करते हुए इस तरह से हम इसको तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से हम चौकोटी शेप इसको दे देंगे, अच्छी तरह से फैलाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम इसको फैलाकर तैयार कर लेंगे, अच्छी सी शेप इसको मैंने दे दी है। तो ये देखिए इस तरह से अब हम इसको जो है ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद ही हम इस तरह से इसको जो है एक चाकू से लंबे लंबे आकार में इस तरह से इसको काट लेंगे। तो यहाँ पर आप इसको इस तरह से काट लीजिए। तो इस तरह से हम इसको जो है काट कर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह का ये बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अब यहीं पर पैन में मैंने ऑयल डाला है। ऑयल डालने के बाद में हम जो है इसको इसमें डाल लेंगे और हमें इसको जो है सेक लेना है। एक बार में आपके जितने आ जाए उतना आप इसमें डाल सकते हो। और अच्छी तरह से सेकने के बाद में हम जो है इसको पलट देंगे। उलट पलट कर इसी तरह से हमें इनको सेक कर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इस नाश्ते को जो है सेक कर तैयार कर लिया है। इस तरह का एकदम क्रिस्पी होने तक ही हमें इसको सेकना है और अच्छी तरह से हम इसको इस तरह से सेक लेंगे और बहुत ही बढ़िया तरीके से सेकने के बाद में हम जो है एक एक कर कर इस तरह से हमें इस नाश्ते को निकाल लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं इस नाश्ते को निकाल लेती हूँ। और ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता लगता है। और आप इसको बहुत ही कम सामान से बनाकर तैयार कर सकते हो। ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। इसको आप सॉस, चटनी किसी के भी साथ खाइए, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता लगेगा। और एक बार आपने बना लिया तो बार बार पर इसको बनाना आप पसंद करोगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया यहाँ पर ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बनता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आप इस नाश्ते को बहुत ही जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe ज़रा सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अच्छी से नई recipe के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.